Indian Media Book के वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को Subscribe करें और नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकॉन को प्रेस करें।
आज की कुछ अहम खबरें इस तरह है। इंडियन रेलवे ने वेनसडे को यानी बुधवार को 200 नए पैसेंजर ट्रेन का लिस्ट जारी किया है। ये ट्रेन पहली जून से चलेंगी। इसके लिए नया कुछ गाइडलाइन भी सेट किया गया है। ये नई ट्रेनों की बुकिंग आज 21 मई से शुरू हो गई है। आप बुकिंग सिर्फ ऑनलाइन कर सकते हैं रेलवे वेबसाइट के ज़रिए, और आप मोबाइल ऐप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पंजाब पुलिस ने अमृतसर के राम तीर्थ मंदिर के मेन पुजारी और एक अन्य पुजारी को दो महिलाओं को बंदी बनाकर बार-बार बलात्कार करने के आरोप में गिरफ्तार किया है। ये दो पुजारी जो गिरफ्तार किया गया है उनका नाम इस तरह है, गिरिधर नाथ और वीरेंद्र नाथ। इनके साथ दो और लोग थे, उनका नाम है सूरज नाथ और नछतन नाथ। ये भागने में कामयाब हो गए, लेकिन पुलिस इनको ढूंढ रही है। जो विक्टिम थे उनकी उम्र बताई जाती है, एक महिला की उम्र 25 साल और दूसरे का 40 साल बताया जा रहा है। उन लोगों ने कहा कि ये चार लोग थे जो उनके साथ हमेशा बदतमीजी किया करते थे। विक्टिम ने बताया कि सूरजनाथ और नछतन नाथ ने पहले हमारे साथ रेप किया, उसी का कंप्लेन करने के लिए हम लोग हेड पुजारी गिरिधर और वीरेंद्र के पास गए थे। कंप्लेन के ऊपर कोई एक्शन लिए बिना उन लोगों ने भी हमारे साथ रेप किया। ये तो हमारे समाज में हमेशा हम लोग देखते आ रहे हैं कि बहुत सारे घटनाएं हमको सुनने के मिलती है, लेकिन एक बात इसमें जानने की ज़रूरी है कि ये वही जगह है जहां वाल्मीकि ने सीता को आश्रय दिया था और जहां राम और सीता के पुत्र लव एंड कुश का जन्म हुआ था। अगर आप डोमेस्टिक फ्लाइट से ट्रैवल कर रहे हैं और एयरपोर्ट जा रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि अभी इस हाल में कोविड नाइन्टीन के महामारी के टाइम में आप क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते। हर पैसेंजर को कंपलसरी थर्मल स्क्रीनिंग जोन के थ्रू ही वॉक करना है और ये जो थर्मल जोन है वो एयरपोर्ट टर्मिनल बिल्डिंग के एंट्रेंस में है। और दूसरी बात कि हर पैसेंजर के मोबाइल में आरोग्य सेतु ऐप होना ज़रूरी है। ये ऐप 14 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए ज़रूरी नहीं है। पैसेंजर को डिपार्चर के 2 घंटे पहले एयरपोर्ट पहुंचना ज़रूरी है। पैसेंजर का फ्लाइट अगर 4 घंटे बाद का है तो उन्हें टर्मिनल बिल्डिंग के अंदर जाने की अनुमति नहीं मिलेगी, उन्हें बाहर ही रुकना पड़ेगा।
गवर्नमेंट पब्लिक ट्रांसपोर्ट और प्राइवेट टैक्सी का इंतज़ाम कर रही है, जिसके ज़रिए आप आसानी से एयरपोर्ट आ सकते हैं और जा सकते हैं। पर्सनल व्हीकल्स और सेलेक्टेड कैब का भी इंतज़ाम रहेगा। पैसेंजर को कंपलसरी मास्क और ग्लव्स पहनना ज़रूरी है। अराइवल और डिपार्चर दोनों जगह आपको ट्रॉली की सुविधा उपलब्ध नहीं रहेगी, लेकिन अगर आपको ज़रूरत है ऑन रिक्वेस्ट आपको मिल सकता है। न्यूज़पेपर और मैगजीन एयरपोर्ट टर्मिनल के अंदर नहीं मिलेगा। ये कुछ ज़रूरी चीज़ें थी, अगर आप फ़्लाइट के ज़रिए सफ़र कर रहे हैं तो जानना ज़रूरी था। अभी आपके स्क्रीन पे एक वीडियो प्ले होगा, ये बिहार की कहानी है। यहाँ पे आप देखेंगे कि कुछ मजदूरों को लाकर एक प्राइमरी स्कूल में क्वारंटीन किया गया था। तो वहाँ की एक औरत जिसको बताया जाता है कि छोटे कास्ट की थी, वो उन लोगों को खाना बनाकर टेबल पे उसने रखा था, तो इन लोगों को पसंद नहीं आया और उन लोगों ने खाना को लात मारकर गिरा दिया। अभी भी हम हिंदुस्तान में जात पात से घिरे हुए हैं, जिसकी वजह से हमारी तरक्की होना बहुत ही मुश्किल है। ये थी आज की कुछ अहम खबरें। Thank you so much watching Indian Media Book, और आपसे रिक्वेस्ट है Indian Media Book को सपोर्ट करें।
Please subscribe to our channel.